प्रयागराज में अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी ने जनसंख्या नियंत्रण पर RSS प्रमुख मोहन भागवत के बयान का समर्थन किया। दरअसल RSS प्रमुख ने मुरादाबाद में संघ की बैठक में दो बच्चे ही पैदा करने वाले कानून की बात कही थी। नरेंद्र गिरी ने कहा कि अखाड़ा परिषद भी केंद्र सरकार से सिर्फ दो बच्चा पैदा करने का कानून बनाने की मांग करता है। ज्यादा बच्चे पैदा करने से देश की आर्थिक स्थिति भी उस पर भी असर पड़ता है।
और उस जागरूकता में पूरा सहयोग करें, क्योंकि यदि अधिक बच्चे हो जाते हैं। आदरणीय मोहन भागवत के उस बयान का अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद जोरदार समर्थन करती है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अब भारतवर्ष में दो बच्चों का कानून बनना चाहिए और दो बच्चे पैदा करें, ऐसी जागरूकता लानी चाहिए। तो अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद सभी संतों को यह आह्वान करती है कि आदरणीय भागवत के इस बयान का समर्थन करें और उस जागरूकता में पूरा सहयोग करें।
तो देश की आर्थिक स्थिति का भी इससे नुकसान होता है, तो सभी साधु संत इस कानून का समर्थन करते हैं। तो RSS प्रमुख मोहन भागवत की तरफ से जो बयान दिया गया था उसका अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी ने भी समर्थन किया है। तो RSS प्रमुख ने मुरादाबाद में संघ की बैठक में दो बच्चे ही पैदा करने वाले कानून की बात कही थी, जिसको लेकर अब संत समाज भी समर्थन पर उतर आया है। उनका साफ तौर पर ये कहना है कि परिषद भी केंद्र सरकार से सिर्फ दो बच्चा पैदा करने का कानून बनाने की मांग करती है, क्योंकि ज्यादा बच्चा बच्चे पैदा होने से देश की आर्थिक स्थिति पर इसका असर पड़ता है। तो ऐसे में सरकार को इसके लिए कानून लाना चाहिए और मोहन भागवत के इस बयान का हम समर्थन करते हैं। तो अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी ने जनसंख्या नियंत्रण पर RSS प्रमुख मोहन भागवत के बयान का समर्थन किया है। उन्होंने इस का समर्थन करते हुए साफ तौर पर कहा कि ज्यादा बच्चा बच्चे पैदा होने से देश को आर्थिक नुकसान होता है, तो ऐसे में इन तमाम स्थितियों को परखते हुए, जांचते हुए सरकार को कानून लाना चाहिए। आपको बता दें कि RSS प्रमुख ने मुरादाबाद में संघ की बैठक में दो बच्चे ही पैदा करने वाले कानून की बात कही थी, जिसके बाद अब सियासी संग्राम इस बयान के बाद देखा जा रहा है।